Happy birthday to you.
बहुत सारी बधाइयां, शुभकामनाएं आपके शुभ जन्मदिन की। परमात्मा आपको यशस्वी बनाए, आप खूब मजबूत रहें, आपके जीवन में कभी किसी तरह की रुकावट ना आए, सदचरित्रवान रहें, अच्छा करें, बढ़िया करें, बहुत अच्छा करें। हमारी बहुत सारी शुभकामनाएं हैं आपके लिए। और आइए जानते हैं पहले विद्यार्थियों के लिए कि आपका पूरा साल कैसा जाएगा। विद्यार्थियों का समय बहुत अच्छा है। एक ऐसा समय है आपका जो अपने आप में ही विलक्षण है और बहुत अद्भुत है। जो भी डिसीजन आप लेंगे अपनी शिक्षा को लेकर के, चाहे बाहर पढ़ने का हो, चाहे विषय के परिवर्तन का हो, सब कुछ सकारात्मक हो जाएगा और परीक्षा में आप पास हो जाएंगे। आपका मनोबल थोड़ा सा बढ़ेगा आज से ही, अभी से। ग्रह दशाएं आपके पक्ष में हैं, शिक्षा आपकी सुचारू ढंग से चलेगी। जो भी रुकावट थी शिक्षा की, वो समस्त रुकावट अपने आप धीरे धीरे दूर हो जाएगी। पैसा जो आड़े आ रहा था आपकी शिक्षा के, वो भी दूर हो जाएगा, पैसे की किल्लत भी दूर हो जाएगी। व्यापार, व्यापारिक दृष्टिकोण से आपके निर्णय बिल्कुल सही साबित होंगे। जो कुछ भी आपने पहले से सोचा था, निर्णय लिया था, वो पूरी तरह से सही रहेगा और आपका व्यापार दिन दूनी रात चौगुनी उन्नति करेगा। किसी भी क्षेत्र का व्यापार क्यों ना हो, लेकिन अच्छा करेंगे आप, बहुत अच्छा करेंगे। नौकरी, प्राइवेट सेक्टर में अगर आप हैं तो थोड़ा सा मेहनत ज्यादा करना पड़ेगा, बट अगर आप सरकारी क्षेत्र में हैं तो बिना मेहनत के भी कुछ भाग्य के सहारे मिल जाएगा आपको। जैसे आप कर रहे हैं करते रहिएगा, भाग्य के सहारे कुछ अच्छा मिल जाएगा। पैसे की किल्लत दूर हो जाएगी, ये हमने आपको बता दिया है। अब हम आगे बढ़ते हैं। नौकरी के बाद ऐसे लोग जो शादीशुदा हैं, दाम्पत्य जीवन कैसा बीतेगा। अगर आज आपका जन्मदिन है तो दाम्पत्य जीवन के मैटर पर बहुत अच्छा रहेगा, चाहे न्यूली मैरिड हो या पहले शादीशुदा हो। अगर 1 मई को आपका जन्म है तो दाम्पत्य जीवन में आ रही समस्त दिक्कतों से आप बाहर निकलेंगे।
बहुत मजबूती के साथ आगे बढ़ेंगे आप। एक और खास बात हम आपको समझाना चाहेंगे कि बाहरी लोगों का हस्तक्षेप अपने दाम्पत्य जीवन में मत बर्दाश्त करिएगा, नहीं तो दिक्कतें आ सकती हैं। अब ऐसे लोगों के लिए हम बता देते हैं जिनका अभी प्रेम संबंध हिलोरे मार रहा है। आपका प्रेम विवाह तक पहुंचने के लिए लालायित है, मतलब कि आप शादी कर सकते हैं, आपका प्रेम आगे बढ़ सकता है, जैसा आपने प्लान किया था, जैसा आपने सोचा था। बीमारियों के लिए अगर हम बात करें तो अभी फिलहाल बीमारी के मैटर पर स्थिति बहुत सकारात्मक नहीं है। हड्डी की दिक्कत परेशान करेगी आपको, लीवर की प्रॉब्लम परेशान कर सकती है, हीमोग्लोबिन आपका कम हो सकता है, शुगर लेवल आपका बढ़ सकता है, हार्ट की प्रॉब्लम परेशान कर सकती है। अगर इन समस्त चीज़ों में आप पहले से ही संघर्षपूर्ण थे, संघर्षरत थे, तो आप सावधान रह जाइएगा। उपाय क्या करें, किसी पश्चिम दिशा के शिवालय में एक पीपल का पौधा अपने हाथों से लगा दीजिएगा। अपने घर से निकलिए, अपनी लॉज पीजी से निकलिए, अपने रेंटेड हाउस से निकलिए और पश्चिम दिशा में कोई शिवालय हो वहां आज एक पीपल का पौधा लगा दीजिएगा। बस यही आपको करना है, आपका जन्मदिन मंगलमय रहेगा। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। इस कार्यक्रम को, इस वीडियो को अपने मित्रों को आप शेयर करिएगा, जिससे ये आपकी तरफ से उनके जन्मदिन का तोहफा होगा। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।